नमस्ते, वंदे मातरम। आज दिन है 4 जनवरी 2023 बुधवार, और स्वस्थ समृद्ध परिवार ग्रुप की वॉइस चैट में स्वागत है आपका। और प्लेलिस्ट का नाम है यूट्यूब पर ayurveda विषय पर आलोचना सत्र हमारे चैनल पर, और व्याख्यान नंबर 148, 148, और विषय को आगे बढ़ाएंगे दीपक भाई। पर उससे पहले जो अभिषेक जी हैं हमारे साथ, जो कर्णधार है हमारे, तो वो एक अनाउंसमेंट करना चाहते हैं, तो वो आप कृपया सुने। तो कृपया अभिषेक जी आप बताएं।
जी, वंदे मातरम सभी को। आज अ, vaidya satyaban nayak ji का जो व्याख्यान होगा apan vayu पे, उसके ठीक बाद पाँच दस मिनट के बाद ही आ, हमें और यह अवसर मिला है कि भोपाल के वैद्य पुखराज जैन जी, जो एक होम्योपैथी विशेषज्ञ हैं और इन्हें ayurveda का भी काफ़ी अच्छा ज्ञान है, तो इन्होंने दंत चिकित्सा पर अपनी बहुत बहुत ही शोध किया है, काफ़ी शोध किया है। तो ये आज दांतों की जो समस्या अ, हमारे आसपास दिख रही है, हमारे परिवार में जो चल रही है, हमारे देश में जो है, इसके विषय पे चर्चा होगी और इसे इस समस्या से किस तरीके से हम अ, निजात पा सकते हैं। तो मेरा सभी से अनुरोध है कि लगभग जैसे ही vaidya satyaban nayak ji का सत्र समाप्त होता है, उसके पाँच मिनट के बाद हम इसे अ, शुरू करेंगे। तो आप सभी बने रहे हमारे साथ, ये आप सभी से अनुरोध है मेरा।
बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे मैं सबको बता दूं कि एक तो ये सत्र हम रिकॉर्ड करेंगे 148 नंबर, फिर जब क्वेश्चन आंसर सेशन के बाद सत्र खत्म होगा तो रिकॉर्डिंग फिर नई शुरू करके, तो अगर आप ये यूट्यूब पे सुन रहे हैं तो यूट्यूब पे आपको अलग से ये सत्र वाली, यानी जो अभिषेक जी बता रहे हैं वो वाली रिकॉर्डिंग भी अलग से मिल जाएगी, बेफिक्र रहें। तो दीपक भाई आप आगे बढ़ाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का स्वागत है आज के सत्र में स्वस्थ समृद्ध परिवार वैद्यनिर्माण क्रांति चिकित्सा क्रांति अभियान में आप सभी का मैं स्वस्थ समृद्ध परिवार की ओर से हृदय से स्वागत करता हूं। और आज के सत्र में वैद्य जी का बहुत बहुत स्वागत। आज का विषय apan vayu का चतुर्थ भाग होगा, जिसमें कि जो आगे का विषय है apan vayu के बारे में वैद्य जी उसे कहेंगे और पूर्ण करेंगे। तो आज के सत्र में वैद्य जी का बहुत बहुत स्वागत। तो आप सभी जुड़े रहें और आज के व्याख्यान को सुने, जिससे कि apan vayu से संबंधित जो समस्याएं होती है उसकी विकृति होने का कारण, क्यों विकृत होता है, फिर उसकी चिकित्सा कैसे करेंगे, उन सभी बातों पर धीरे धीरे चर्चा होगी और वैद्य जी बताएंगे, तो हम सभी सुन करके समझेंगे, जानेंगे। तो बहुत बहुत स्वागत आप सभी का, वैद्य जी का। और आगे जो सत्र होने वाला है उसे भी कृपया ध्यान से सुनिएगा, जो आज के अभी के सत्र के बाद जो अगला सत्र होगा, क्योंकि यही हमारी वैद्यनिर्माण क्रांति है, यही वैद्यनिर्माण क्रांति का उद्देश्य और ध्येय है। तो हम सभी मिलकर के वैदिक विद्या को समझें और जानें।
स्वस्थ और योगदान स्थापित करें कि कि वैद्य जी से इसका व्याख्यान आरंभ करें और हम सभी को नमस्ते।
नमस्ते आप सभी को, वंदे मातरम। मैं vaidya satyaban nayak आप सबको इस मंच में आह्वान कर स्वागत करता हूँ। भगवान धन्वंतरि जी को नमन करते हुए आज का जो सत्र है हम उसको आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले सूत्र ले लेते हैं, जैसे प्रतिदिन लेते हैं। तो आज का जो सूत्र है वो ऐसा है कि शनैः अर्थः शनैः पंथाः शनैः पर्वतम आरुहत शनैः विद्याः च धर्म च व्यायामः च शनैः शनैः। इसका अर्थ यह है कि मनुष्य को धन भी चाहिए और धर्म भी चाहिए और विद्या भी चाहिए और उसके साथ में कुछ कर्म भी आवश्यक है, क्योंकि ये पांचों के बिना मनुष्य का जो जीवन है वो अधूरा है। इसलिए क्या करना चाहिए, इसलिए उन्होंने कहा है कि सभी के जो पांच के पांच है इनमें से जो सबसे प्रथम धन को लिया गया, अर्थ को, क्योंकि अर्थ के बिना कुछ भी साधित नहीं होता है। इसलिए धन का संग्रह करना आवश्यक है, परंतु संग्रह के साथ में उसका उपभोग भी करना आवश्यक है। परंतु धन का आवश्यक संग्रह करना, इसका अर्थ ये नहीं कि हम केवल दिन रात केवल धन के संग्रह में लग जाए, क्योंकि कभी धन, कभी धर्म, कभी पर्वत आरोहण और कभी विद्या का संग्रह और कभी योग प्राणायाम, ये सब भी करना आवश्यक है। इसीलिए कहा कि शनैः अर्थ शनैः पंथा, इसलिए इसका अर्थ यह है कि धीरे धीरे धन का संग्रह करना चाहिए। जितना धन का संग्रह करेंगे उसका आधा हिस्सा आपको उपभोग में लाना चाहिए। ठीक उसी तरह धीरे धीरे शनैः पंथा मतलब धीरे धीरे मार्ग गमन करना चाहिए। मार्ग गमन यानी कि पैदल चलने की अभ्यास रखना चाहिए। आजकल तो पैदल चलने की किसी में भी अभ्यास नहीं है, इसीलिए संभवतः बहुत सारे रोगों से वो घिरे हुए हैं। फिर आगे कहते हैं कि शनैः पर्वत आरोहत, मतलब बीच बीच में महीने में एक बार अंततः आपको किसी न किसी पहाड़ में अथवा पर्वत में चढ़ना चाहिए, चढ़ना और उतरना चाहिए, जिससे कि आपके शरीर में प्राणवाह स्रोतस जो है वो सही तरीके से काम करना मतलब चालू रखे, क्रिया चालू रखे। और मैं आप सबको बता दूं, प्राण प्राणवाह स्रोतस जब जिनका सही होता है उनको जीवन भर में कभी भी कैंसर नहीं होता है, कैसा भी मतलब कैंसर हो वो नहीं होता है। इसलिए प्राणवाह स्रोतस को आ, मतलब ठीक रखने के लिए हमें पर्वत का चढ़ना चाहिए। और आप देखेंगे हमारे भारतवर्ष में जितने बड़े बड़े मतलब तीर्थ है और महा महा मतलब पर्यटन स्थल है, जैसे देवी का किसी देवी माँ का मंदिर हो या शिव जी का कोई आ, मतलब ऐसा कोई मंदिर हो जैसे ज्योतिर्लिंग है, या तो मतलब बहुत सारे ऐसे तीर्थ है जो कि केवल पहाड़ों पर ही स्थित है। आप सबको मतलब ये हैरान होगा कि पहाड़ों पर ही क्यों है, वो इसलिए है कि आप भक्ति के बहाने वहां पे चलेंगे, धर्म के बहाने, और आपका प्राणवाह स्रोतस जो है वो सक्रिय रहेगा, जिससे कि आप रोगों से, जो कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों से आप कोसों दूर भागेंगे। परंतु आजकल सरकारें क्या करती है, वहां पे मंदिर तक रास्ता बना देती है, फिर मतलब लिफ्ट का भी मतलब वहाँ पे बंदोबस्त हो जाता है, जिससे सारे लोग आराम से बैठे बैठे चले जाते हैं, जिससे कि उनका प्राणवायु स्रोत सक्रिय नहीं रहता। इसीलिए आपको महीने में एक बार भी पर्वत का आरोहण करना चाहिए। साथ में प्रतिदिन कुछ ना कुछ ध्यान प्राणायाम करना चाहिए और कुछ ना कुछ पढ़ाई करनी चाहिए पुस्तकों से। केवल मोबाइल से सभी कुछ मतलब हमें प्राप्त हो जाएगा ये नहीं समझना चाहिए। ठीक उसी तरह व्यायाम, व्यायाम व्यायाम का अर्थ कुछ लोग क्या करते हैं, केवल कुश्ती लड़ना, कसरत लड़ना, जिम जाना, कोई परिश्रम करना, इसको व्यायाम समझ लेते हैं। परंतु व्यायाम का अर्थ जो है ayurveda में कुछ अलग है और उन्होंने ऐसा कहा है कि कर्मरंभण, कर्म कर्मराम्भण अर्थात कर्मरंभणम और योग आराधना इति व्यायाम। मतलब जो कोई भी कर्म करते हैं, अपने शरीर को झुकाव करना, खिंचाव करना, प्रसरण करना, आवरण आचरण करना, आकुंचन करना, ये जो सब क्रिया है ये शरीर से मतलब कर्मों से होता है। और उसके साथ में योग और योग आराधना, मतलब आप कर्म करें या तो फिर योग आराधना करें, योग आराधना को भी व्यायाम माना जाता है। इसलिए हमारे भारतवर्ष में योग, प्राणायाम, अष्टांग योग को बहुत ही मतलब प्रसिद्धि मिली है और ख्याति लाभ हुआ है। तो इसके लिए आपको धीरे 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 इन सब का आपको अभ्यास करना चाहिए और प्राप्त करना चाहिए। तो ये तो हो गया हमारा मूल सूत्र। अभी हम एक सिद्ध योग के विषय में बात करेंगे। अभी देखेंगे कि हेमंत ऋतु में बहुत सारे लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो बोलेंगे कि मुझे सर दर्द हो रहा है, मेरे सर में दर्द हो रहा है, मेरा सर फटा जा रहा है। उसके लिए एकदम सरल योग आपको बता रहा हूँ। आपके घर में, रसोई घर में, क्योंकि हमने इसका कल ही मतलब इसका उपयोग किया और कल से अभी तक जो कि उनको 15-16 दिन से सर में दर्द हो रहा था, एक स्त्री थी तो, लेकिन कल से उनको फिर सर में दर्द नहीं हुआ, एकदम गायब हो गया है। पता नहीं वो किस कारण से हुआ था, वो हम मैं पूछा नहीं, क्योंकि हमारा प्रशिक्षण था तो व्यस्त था। तो लेकिन जो प्रयोग हमने वहाँ पे प्रयोग किया और हमें शत प्रतिशत परिणाम मिला है, वो प्रयोग मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। आप लोग भी प्रयोग करिए और लोगों को बताइए और लाभ भी लीजिए। आपके हर मतलब हर किसी के घर में जायफल होता ही होता है। तो जायफल को क्या करना है, आपको बादाम का तेल मिले, जो पिस्ता बादाम का जिसको आलमंड बोलते हैं, वो तेल मिले तो अति उत्तम। यदि वो तेल नहीं है तो खाने का जो बादाम तेल है जिसको ग्राउंड नट मूंगफली का तेल बोलते हैं, वो तेल भी होगा तो चलेगा। ये दोनों में से कोई भी तेल चलेगा, क्योंकि हमारे उड़ीसा में उसको पिस्ता बादाम बोलते हैं, इसको चीना बादाम बोलते हैं। तो बादाम वो महंगा वाला बादाम है, ये सस्ता वाला बादाम है, ऐसा कहा जाता है। तो आपके वहां पे भी देखिए, आपके घर में जायफल तो होगा ही होगा। तो जायफल को क्या करना है, पिस्ता बादाम वाला तेल से घिसना है थोड़ा चंदन की तरह। पिस्ता बादाम का तेल नहीं है तो मूंगफली का तेल भी चलेगा, क्योंकि मूंगफली का तेल हर घर में होता ही होता है अभी खाना बनाने के लिए। क्योंकि अभी लगभग राजीव भाई को सुनने के बाद में हर किसी ने जो रिफाइंड तेल है सबकी मतलब आहुति दे दी है रिफाइंड तेल की।
तो हर घर में जो है ये बादाम का मतलब मूंगफली का तेल होगा ही होगा। तो मूंगफली का तेल थोड़ा सा लेकर के, जैसे पांच छह बूंद या तो दस बूंद लेकर के उसको घिसिए जायफल को, और घिसते घिसते जब उसमें से आ, मतलब चर्चित मतलब मिल जाए, चर्चित यानी कि मलहम जैसा लेप जैसा आपको प्राप्त हो जाए, आपको क्या करना है, केवल जो कपाल होता है, जैसे भगवान मतलब शिव जी पौंड्रक धारण करते हैं भस्म का या तो कोई सी चंदन का, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक मतलब ये कनपट्टी के बाजू से लेकर के दूसरे कनपट्टी तक जो बाजू है वहां तक आपको क्या करना है, वो जायफल का जो तेल से घिसा हुआ है उसको लेप लगा देना है। और केवल पांच से दस मिनट के अंदर आप उसका चमत्कार देखिए, एकदम सर दर्द गायब हो जाता है, फिर दोबारा सर दर्द नहीं होता है। तो ये आज का हमारा सिद्धि योग था, तो आप भी इसका प्रयोग करिए और पालन करिए तो आपको भी मतलब लाभ होगा। अभी हम आगे बढ़ते हैं, जो कि हमारा मुख्य मूल उद्देश्य है apan vayu के ऊपर, जो कल आधा आधा रह गया था, अभी हम उसका द्वितीय भाग को हम आगे बढ़ाते हैं। कल हमारा कुछ पुरुषों के, पुरुष और स्त्री, जो क्योंकि मतलब पुरुष को, पुरुषों के भी और स्त्रियों के भी मल मूत्र ये दोनों मतलब निकलते रहते हैं, apan vayu भी मतलब ये तीनों निकलता रहता है, इसीलिए पुरुषों में स्त्रियों में कुछ कुछ कारण सम, समान मात्रा में आपको देखने को मिलेगा, परंतु स्त्रियों में कुछ विशेष रूप से देखने को मिलेगा, क्योंकि वो गर्भ धारण करते हैं, उनका गर्भाशय है, डिंबाशय है, और वो मतलब हर महीने में मतलब अट्ठाईसवें दिन में, हर अट्ठाईसवें दिन में ऐसा साल में तेरह बार वो मासिक धर्म उनको आता रहता है, तो इसके लिए उनका apan vayu थोड़ा विशेष रूप से कार्य करता है। तो स्त्रियों के लिए अलग से हम विशेष रूप से वो भी बताएंगे, परंतु अभी पुरुष और स्त्री वो दोनों का मतलब हिसाब से अभी हम बता रहे हैं। तो कल का जो दूसरा भाग जो बच गया था अभी हम उसको आगे बढ़ाते हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि जो अधिक मात्रा में केवल कपालभाति प्राणायाम करते रहते हैं, जैसे रामदेव बाबा का किसी ने देख लिया, वो बोलते कि आप कपालभाति कर लो, सारे प्राणायाम ना करो कोई बात नहीं, इसको पंद्रह मिनट कर लो, आधा घंटा कर लो, एक घंटा कर लो, सारे बीमारी गायब हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, मतलब वो बताते रहते हैं। अभी ये कितना सच्चाई है वो तो हम यहाँ पे कहना उचित नहीं है, क्योंकि सारे मतलब आज नहीं तो कल सारा भारतवर्ष इसको सुनेगा, जैसे राजीव भाई को आज सारा भारतवर्ष सुन रहा है, इसके लिए बताना उचित नहीं होगा। परंतु जो कपालभाति प्राणायाम है ayurveda में उसको कहा गया है वो झाड़ू पोता की तरह है। जैसे आप अपने घर में झाड़ू पोता लगाते हैं ना, कपालभाति प्राणायाम और त्राटक जो होता है वो, और जो नेति कर्म करते हैं, नेति चाहे नेति कर्म हो, धोती कर्म हो, वो सारा का सारा जो मतलब है कर्म किया है, वो क्रियाएं हैं, सब झाड़ू पोता लगाने का जैसा है। जैसे कि हम प्रतिदिन हमारे जो फर्श होते हैं, फर्श में मतलब चट्टान पे हम झाड़ू पोता लगाते हैं, परंतु इसका अर्थ थोड़ा है कि हम अपने दीवारों पे भी मतलब झाड़ू पोता लगाएंगे। यदि सुबह शाम आप यदि दिन में दो बार तीन बार झाड़ू पोता दीवार पे लगाएंगे तो दीवार पे जो रंग लगा हुआ है वो सारा का सारा रंग उड़ जाएगा छह महीने में। सारा सारा रंग तो छोड़ दीजिए, जो सीमेंट का जो प्लास्टर हुआ है ना वो प्लास्टर भी निकल जाएगा। हो सकता है एक साल दो साल में तो पूरा ईंट ही मतलब दिखने को आपको नहीं मिलेगा। तो इसके लिए कहा गया, ये मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ कि झाड़ू पोता केवल चट्टानों में किया जाता है, पूरा दीवारों पे नहीं किया जाता है।
तो इसके लिए ठीक उसी तरह कपालभाति प्राणायाम और त्राटक, कोई भी त्राटक हो, चाहे सूर्य त्राटक हो, चंद्र त्राटक हो, बिंदु आंख का बिंदु का त्राटक हो, या तो दीपक का त्राटक हो, किसी भी मतलब ज्योत का त्राटक हो, बिंदु का त्राटक हो, आप किसी का भी त्राटक करें तो जो भी मतलब त्राटक क्रिया करे करे, लेकिन वो गलत बात नहीं है, क्योंकि ayurveda भी मतलब मानता है कि त्राटक करने से हमारी दृष्टि शक्ति बढ़ती है, एकाग्रता आती है, मन स्थिर होता है, हमारी इंद्रिया मतलब मजबूत होती है और हमारा विवेक जागृत होता है, वो करना चाहिए। परंतु सप्ताह में एक दिन करना चाहिए, ऐसा नहीं कि प्रतिदिन करते रहना चाहिए, ये बात नहीं है। और कपालभाति यदि करते हो तो एक दो दिन छोड़ छोड़ के आपको करना चाहिए। यदि प्रतिदिन एक एक घंटा, कोई कोई तो बोलते हैं कि हम एक घंटा दो घंटा तीन घंटा तक कर लेते हैं, और बाद में उनका जो हालत स्थिति होती है ना, वजन एकदम मतलब कम हो जाता है उनका, मतलब पुरुष हो या स्त्री हो, उनको देखेंगे ना तो एकदम छाती पूरा कंकाल भरा हुआ मतलब देखने को मिलता है। छाती क्या एकदम उभरा हुआ होना चाहिए, वहां पे कंकाल नहीं देखना चाहिए। तो कंकाल हुआ भरा हुआ मतलब दिखता है, कंकाल से भरा शरीर दिखाई देता है, पता चलता है। और उनका देखेंगे तो हेमोग्लोबिन बहुत कम हो जाता है, बिलिरुबिन कभी कभी बढ़ जाता है, और उनके शरीर में इतनी गर्मी बढ़ जाती है कि पूछे मत, उनको फिर नींद गायब हो जाता है, वात बढ़ जाता है फिर शरीर में, फिर पित्त भी आगे मतलब बढ़ जाता है, और किसी किसी को बवासीर हो जाता है, किसी को पता नहीं क्या क्या रोग होता है। वो ये सब मतलब इसके मतलब आ, आ, मतलब फल स्वरूप है, परिणाम है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। ठीक उसी तरह जो आसन है, कोई भी आसन हो, यदि जैसे मतलब मान लीजिए कि आपने मतलब किसी ने आपको कहा कि पद्मासन में बैठना बैठने से ये होगा वो होगा, सही बात है, पद्मासन सबसे मतलब श्रेष्ठ आसन है। परंतु यदि आपका घुटना मुड़ नहीं रहा है, यदि आप पद्मासन में बैठते हैं तो ज्यादा समय नहीं बैठ पा रहे, तो अपने शरीर से जबरदस्ती मत करिए। कोई कहता है कि शीर्षासन करने से ये हो जाता है, पाद पश्चिमोत्तानासन करने से सारे के सारे मतलब पेट जो है पूरा अंदर चला जाता है, तोंद निकल आता है आपका, मतलब ये भूख बढ़ जाती है, शरीर में रक्त की शुद्धि हो जाती है और बात रोग नहीं होता, तो सब वो सही है, वो कोई गलत बात नहीं है। परंतु यदि आपका नाक घुटनों पे नहीं लग पा रहा है, आप यदि हाथों से अपने दोनों हाथों से पैरों की उंगलियों को मतलब जब मुख्य उंगली है अंगुष्ठ को नहीं पकड़ पा रहे, तो आपको जबरदस्ती नहीं करना चाहिए। मतलब इस तरह से आप सभी प्रकार के आसनों को आप ऐसे ही समझिए, जबरदस्ती नहीं करना है, ना ही प्रतिदिन करना। मतलब जो त्राटक, कपालभाति प्राणायाम और जो नेति और धोती, ये जो क्रिया है, चार क्रिया आपको प्रतिदिन नहीं करना है। सप्ताह में दो दिन तीन दिन करेंगे तो वो चलेगा, उसमें कोई ऐसा दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक उसी तरह जो कोई आ, मतलब आ, मतलब कारण बिना जाने कोई भी मतलब लक्षण दिखाई देता है तो थोड़े कुछ समय के लिए औषधि खा लिए, तो यदि वो ठीक नहीं होता है तो उसको बार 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 वो ठीक होने के लिए जो औषधि खाते हैं उससे भी apan vayu ठीक हो जाते हैं। जैसे मैं एक उदाहरण बता दूं आपको, मान लीजिए अभी एक मतलब एक उदाहरण दे दूं, एक रोगी की बात है जो कि दो महीने पहले की बात है।
एक रोगी ऐसा था कि उसको पेट में हमेशा दर्द होता था, और कब दर्द होता था? जब उसको मासिक धर्म आता था तो उसको दर्द होता था। तो इसके लिए ayurveda में कुमार्यासव और दशमूलारिष्ट या तो फिर अशोकारिष्ट, ये दोनों को या तो तीनों को मिला करके दे देंगे तो बहुत अच्छा उसमें फायदा करता है। तो उन्होंने क्या किया, केवल अशोकारिष्ट ही वो पी रहे हैं, अशोकारिष्ट पी रहे हैं। तो जब मेरे पास आए तो बोले कि अशोकारिष्ट हम पी रहे हैं, थोड़ा लाभ मिल रहा है, और उसमें क्या मिलाना है? बोला रोगी कहाँ है? बोले कि रोगी घर पर है, वो उनके पिताजी आए थे। बोला रोगी को लाएंगे तो हम अच्छे से बात करेंगे तो और अच्छे से बता सकेंगे कि उसका रोग क्या है, मतलब कब से हुआ है, क्यों हुआ। बोले कि आप अभी बता दीजिए और जैसे ही वो पीरियड बंद हो जाएगा छह सात दिन दस दिन के बाद में हम आएंगे। बोला चलो ठीक है, अभी आप एक काम करो, अशोकारिष्ट के साथ में दशमूलारिष्ट और कुमार्यासव मिला करके दे दो, क्योंकि कुमार्यासव पेट दर्द में एकदम अति गुणकारी है, एकदम रामबाण की तरह काम करता है, आप उसको दे दो। तो जैसे ही उन्होंने कुमार्यासव, दशमूलारिष्ट और अशोकारिष्ट मिला करके सेवन किए तो दो मात्रा में उनका पेट का दर्द वो ठीक हो गया। तो फिर वो भूल भूल गए, क्योंकि रोगी मतलब ayurveda में ऐसा कहा जाता है, रोगी मतलब उसका दर्द कम हो जाने पर वैद्य को भूल जाता है, वैद्य का कहा हुआ बातें भूल जाता है। न, न मतलब नदी से नदी पार होने के बाद में जो नाविक होते हैं, जो नाव से हमें बिठा करके पार करते हैं, उनको भूल जाते हैं। और विवाह के पश्चात पुत्र जो है अपने माता पिता को भूल जाता है। मतलब प्रसव करने के बाद में, पुत्र प्रसव करने के बाद में पत्नी जो है अपने पति को मतलब इतना याद नहीं करती, भूल जाती है। ठीक उसी तरह दान देने के बाद में भिखारी दान दाता को भूल जाते हैं। तो ठीक इसी तरह हर कोई मतलब ऐसा रिश्ते रहते हैं। और जंगल में आग लग जाने के बाद में पशु पक्षी भी उस जंगल को भूल जाते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो जो भी मतलब है वो रोगियों के विषय में भी ये शत प्रतिशत सही है, तो वो भी भूल गए। तो फिर बाद में अगले महीने में फिर से उनको दर्द हुआ, दर्द हुआ तो फिर से वो आने लगे कि वो कुमार्यासव तो बहुत अच्छा काम करता है, और एक कुमार्यासव दे दीजिए। तो मैंने उनको डांटा, बोला मैंने तो बोला था आपको कि उसको लेके आइए, आप क्यों नहीं लेके आए? बोले अभी दे दो फिर लेके आता है। बोला नहीं अभी नहीं दूंगा, आप दूसरे दुकान से किसी और से लेके चले जाइए, जब मतलब जब पाँच सात दिन जब हो जाए तो एक हफ्ते के बाद में आइए। तो हमने दिया नहीं, फिर बाद में उन्होंने कहीं से लिया क्या नहीं पता नहीं, वो एक हफ्ते के बाद में फिर आए। तो पता चला जब उनका सोनोग्राफी कराया वो सब कराया तो उनका जो आ, मतलब ओवेरियन में ओवेरी में सिस्ट मतलब हो चुका था। और ये कब से मतलब हो रहा था, कम से कम वो मतलब सात सौ पंचानवे के एम एम का मतलब ऐसा कुछ मतलब सिस्ट मतलब हो गया था पूरा, मतलब सबको तीनों को कैलकुलेशन करने के बाद में मतलब मल्टीप्लाई करने के बाद में वो सात सौ पंचानवे के आसपास मतलब आया। तो वो एम एम का इतना एम एम का, तो फिर उसके बाद में चिकित्सा किया तो वो ठीक हो गए, अब भी उसको पेट में दर्द नहीं है। तो कहने का अर्थ है यदि पेट में मतलब दर्द होता है, यदि वो केवल अशोकारिष्ट कुमारी सब में चलते चलते तो फिर वही सिस्ट जाकर के उसको ओवेरियन कैंसर में बनने का समस्या होता है। और जब यही कारण मतलब रहता है जब शरीर में, तो apan vayu को और विकृत विकृत करने लगते हैं। तो इसके लिए हमें ध्यान देना चाहिए। कोई कोई लोग बोलते हैं कि हमारे घुटनों के दर्द के लिए दवाई खा रहे, वो दर्द तो आराम मिल गया लेकिन पेट साफ नहीं हो रहा है, तो वहां समझना चाहिए कि वो तुम्हारे अंदर जो है बहुत बड़ा मतलब कोई ना कोई भयंकर रोग है। क्योंकि जब हमारे शरीर में कोई रोग दूसरा होता है, परंतु जब हम उसको लक्षण के आधार पर हम चिकित्सा करते हैं, तो यदि वो दर्द कम हो जाता है या तो वो लक्षण पे काम करता है लेकिन पेट साफ नहीं होता, तो तुरंत समझना चाहिए। क्योंकि हमने पहले भी चर्चा की है कि जो साधु होते हैं ना, जो शांत ऋषि होते हैं, वो त्रिकालदर्शी होते हैं, सब कुछ जानने वाले होते हैं। और ये apan vayu को साधु नाम दिया गया, संत ऋषि नाम दिया गया, त्रिकालदर्शी के नाम से जाना जाता है ayurveda में। तो आपके शरीर में यदि कोई भयंकर भयंकर रोग है, भयानक रोग रोग है, जैसे कि मतलब पेट में दर्द हुआ, आपने कोई ऐसा जीरा, अजवाइन, सौंफ या तो टंकण भस्म या तो दशमूल ऐसे कुछ मतलब आपने सेवन कर लिया, तो या तो फिर सरसों का तेल से मालिश कर दिया, या तो कोई महानारायण तेल से मालिश कर दी, पेट की सिकाई कर दी, गीला पट्टी कर दिया, गर्म पट्टी कर दिया, या तो एनिमा कर दिया, बस्ती दे दिया, तो कुछ समय के लिए वो ठीक हो गया। परंतु ये ना समझे कि वो आपका पूरा रोग का कारण नष्ट हो गया, रोग से मुक्त हो गया, ऐसा नहीं है। फिर कुछ दिनों बाद में यदि ये क्रिया करने से यदि आपको पेट साफ हो नहीं होता है, यदि दो तीन दिन होता है फिर बाद में नहीं होता है, तो आपको तुरंत समझ जाना चाहिए कि इसमें कोई और रोग दूसरा है और जो कि भयंकर है। क्योंकि आपको apan vayu आपको संकेत दे रहा है, इशारा कर रहा है कि तुम मेरे इशारा को समझो, क्योंकि apan vayu तो हमें बोल नहीं सकता, हमारी भाषा में तो बात नहीं करता है, वो केवल इशारा दे रहा है और ये इशारा को हमें समझना है। यदि apan vayu का इस इशारे को हम समझ गए तो रोगी बच सकता है, बहुत बड़े गंभीर से बीमारी से बच सकता है। जो लोग बोलते हैं कि ayurveda में ऐसा कुछ है नहीं, लिखा नहीं है, तो उसका मतलब जो है ना, ये चरक संहिता में सूत्र स्थान में ayurveda में चरक जी ने बहुत अच्छे से इसका सूत्र के रूप में बताया है। तो ठीक उसी तरह जो एक रोग को ठीक करने के लिए अ, मतलब औषधि सेवन कर रहे परंतु अन्य अन्य औषध रोग निर्माण हो रहे, जैसे एलोपैथी की चिकित्सा हम मतलब करते हैं सर दर्द के लिए तो किडनी खराब होता है, हम करते हैं गैस्ट्रिक को ठीक होने के लिए लेकिन हमारा धातुओं को जला देता है, या तो फिर हमारा लिवर को खराब कर देता है, हार्ट को खराब कर देता है। हम पेन किलर ले रहे हैं तो हार्ट लिवर किडनी खराब कर देता है। तो ऐसा ही मतलब सभी रोगों के ऊपर आप मतलब मान सकते हैं, जान सकते हैं। तो एक रोगों को ठीक करने के लिए जा रहे हैं तो दूसरे अन्य अन्य औषधि रोग उत्पन्न हो रहे हैं। तो चरक जी ने कहा है कि इससे भी apan vayu विकृत होता है। ठीक उसी तरह जो अत्यधिक मात्रा में क्या करते हैं, केवल अ, मतलब घूमने का काम करते हैं। घूमने का अ, काम अर्थात मतलब आजकल तो हर कोई फील्डिंग वर्क में करता है, फील्ड वर्क में, जैसे कोई एजेंट हो गया या तो कोई अ, जैसे एल आई सी एजेंट हो गया या तो कोई कंपनी का एजेंट हो गया, तो उनको मतलब क्या करना होता है कि बाहर घूमना पड़ता है, क्योंकि वो उनका फील्ड वर्क है, उसमें कोई ऐसा मतलब मैं नहीं बोलूंगा, परंतु जो लोग बिना काम के बिना मतलब के केवल घूमते रहते हैं बाहर, मतलब नई गाड़ी किसी ने लिया और वो मतलब उसको कैसा मतलब लग रहा है कि मैं स्वर्ग में मतलब पधार गया हूँ, आ गया हूँ। अच्छा, जब कोई नया साइकिल लेता है तो साइकिल निकाल करके वो घूमता रहता है, नया गाड़ी किसी ने ले लिया तो घूमते रहता है, किसी की नई शादी हो गई तो घूमते रहता है, इसलिए उसको हनी और मून का नाम दे दिया गया। तो इस प्रकार से जब किसी का नया घर भी बनता है ना, तो घर के बाहर से वो जा करके सबसे मिलने लगता है कि देखो मैंने इतना परिश्रम किया और मैंने घर बना दिया। ये जो उसके अंदर जो खुशी होती है, जो आनंद होता है, आनंद तो नहीं होता है, एक प्रकार से खुशी होता है, और वो खुशी को सबके साथ में मतलब वो शेयर करना चाहता है, साझा करना चाहता है कि देखो ये मैंने किया, ये मैंने लिया। कोई नया टीवी लिया तो सबको बार मतलब बुला बुला के दिखा दे। अभी तो आजकल तो ये कम हो गया है, लेकिन कोई पहले नया टीवी लाते थे तो अड़ोस पड़ोस सबको बुला के चाय के बहाने बुलाते थे, तो बोले टीवी लिया, हाँ लिया ना, इतना पड़ा ये वो, मतलब वो बात कुछ अलग है, वो भाव कुछ अलग थे। तो ऐसा भी जो करते हैं ना, तो समझ लेना चाहिए उनका apan vayu बिगड़ जाता है या तो विकृत होता है। मतलब ये सब कारण है। ये कारण यदि मतलब देखेंगे तो इसके लिए हमारे योग शास्त्र में या अन्य अन्य आध्यात्मिक ग्रंथों में ऐसा कहा गया है कि आपको कोई भी चीजें प्राप्त हुई तो आपको खुश नहीं होना चाहिए, मतलब इतना प्रसन्नता नहीं होना चाहिए। प्रसन्न रहो परंतु इतना प्रसन्न खुश नहीं होना चाहिए कि मुझे ये मिल गया, मुझे प्राप्त हो गया, मैंने प्राप्त कर ली, मैंने ये खरीद ली। यदि कोई मतलब गुम हो गया या तो कोई चोरी हो गया तो उसमें दुखी नहीं होना चाहिए, उतना रोना नहीं चाहिए। नहीं से इससे क्या होता है, हृदय में गड़बड़ी होती है, हृदय मतलब दुर्बल हो जाता है और हमारा apan vayu विकृत हो जाता है। यही कारण है, इसीलिए हमारे आध्यात्मिक शास्त्रों में भी, पुराणों में, संहिताओं में भी, यहाँ तक कि मनु संहिता में भी, याज्ञवल्क्य स्मृति में भी ये बात कही हुई है। तो ठीक उसी तरह जो अत्यधिक मात्रा में केवल मांस और मछली का सेवन करते हैं, जो मांस मछली के बिना मतलब उनका जीवन चल ही नहीं सकता, तो ऐसे लोगों का apan vayu विकृत विकृत होता है। और जब apan vayu विकृत होता है ना, तो फिर उसके बाद में समान वायु, फिर प्राण वायु, फिर व्यान वायु, ये सब विकृत होते हैं और धीरे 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 उनका वात रोग उनके शरीर में प्रवेश कर जाता है। इसीलिए ayurveda में मतलब कहता है, यदि आप तामसिक प्राणी नहीं है तो आपको आमिष का सेवन नहीं करना चाहिए। आपको समय हमेशा सदैव सत्वयुक्त प्राणी में, सत्ययुक्त मन से युक्त मतलब रहना चाहिए। तो सत्ययुक्त मन से युक्त यानी कि आपको हमेशा अधिक मात्रा में दूध और घी ज्यादा मात्रा में पीना चाहिए। इसका क्या कारण है कि जो तामसिक प्राणी दूध घी नहीं सेवन करते, उसके विषय में हम पाचक पित्त में चर्चा करेंगे और उसमें एक कहानी भी है, मैं आपको बताऊंगा, और सत्य घटना है। तो फिर ठीक उसी तरह जो अधिक मात्रा में क्या करते हैं, अभी बात मतलब वातवर्धक आहार कर लिया, फिर कुछ समय बाद में मतलब कहीं और आगे मतलब गए या तो एक दो घंटे बाद में पित्तवर्धक आहार कर लिया, फिर एक दो घंटे बाद में कफवर्धक आहार कर लिया। अभी आपको यदि समझ में नहीं आ रहा है, मैं थोड़ा इसको उदाहरण से बता देता हूँ। जैसे वातवर्धक यानी कि हमने कुछ पापड़ सेवन किया या तो कोल्ड ड्रिंक सेवन किया, क्योंकि वो वात को बढ़ाता है।
जितने सारे कोल्ड ड्रिंक है वो वातवर्धक है। आप बोलेंगे वो तो पानी है, वो फिर वायु को कैसे बढ़ाएगा, क्योंकि उसमें पानी है तो कफ वर्धक है, कफ वर्धक होना चाहिए। आपने बोला था एक बार कफ के विषय में, वात के विषय में, तो वातवर्धक कैसे हो गया? वातवर्धक इसलिए हो गया, जितने सारे जो कोल्ड ड्रिंक्स है, मतलब जो ठंडा पानी है, वो सारे के सारे फ्रिज के अंदर रखा जाता है, शीतल यंत्र में भर करके। और शीतल उसमें इतनी मात्रा में शीतलता होती है, प्रचुर मात्रा में, कि कुछ कह नहीं सकते, वर्णन नहीं कर सकते। तो उसमें जो शीतल का जो गुण है, वो शीतलता गुण किसका है, और वो शीतलता क्या है? केवल शीतलता नहीं है, वो वृक्ष गुण को साथ में बढ़ाने वाला शीतल गुण है। तो शीतल गुण और वृक्ष गुण किसका है? न वात का है। इसीलिए वहां पे यदि स्निग्ध गुण के साथ में शीतलता होती तो वो कफ को बढ़ाता है, परंतु वृक्ष गुण के साथ में जो शीतलता बढ़ा है वो वात गुण का होता है, वायु गुण का होता है। और आपको कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद में बोलते हैं ना कि डर के आगे जीत है, ये कोल्ड ड्रिंक मतलब पी लो और इसको मतलब भागो, मतलब नए नया से भी मतलब जो पार करते जो आ, क्या होता है प्रतियोगिता प्रतिस्पर्धा होती है, उसमें जीत हो जाती है। और ऋतिक रोशन आ जाता है कि ऊपर से आ, मतलब बाइक को चला करके वो चला जाता है, क्योंकि उसको जीत मिल जाती है। मतलब चलने फिरने का, जो चलने फिरने का किसका काम है? वायु का है, क्योंकि कफ तो स्थिर है। इसको यदि किसी के शरीर में कफ गुण बढ़ा तो एकदम स्थिर से वो बैठेगा, कभी दौड़ भाग नहीं करेगा, भाग दौड़ नहीं करेगा। परंतु इसको पीने के बाद में यदि कोई भाग दौड़ होता है तो सीधा सा अर्थ है, सरल अर्थ है कि वो वायु गुण को बढ़ाता है, हमें समझना चाहिए। तो ऐसे जो वात मतलब वातवर्धक आपने सेवन किया, जैसे कोई कोल्ड ड्रिंक से या तो मैंगो फ्रूटी वगैरह वगैरह उसे आपने सेवन किया, या तो पापड़ का सेवन किया, फिर कुछ समय बाद में आपने पित्तवर्धक सेवन किया। पित्तवर्धक यानी कि आपके चाय कॉफी ये जो होता है, तो ये पित्तवर्धक हो गया। फिर कुछ समय बाद में आपने कफवर्धक सेवन किया, कफवर्धक यानी कि आइसक्रीम या फिर मतलब कोई मतलब कोई जूस या तो कोई लस्सी, कोई मतलब फूल का फल का रस, ऐसा आपने सेवन किया, तो ये क्या करता है, कफ वर्धक है, क्योंकि उसमें स्निग्धता भी है और उसके साथ में शीतलता भी है, तो ये कफ को बढ़ाता है। तो इससे क्या होता है, आपका आपका apan vayu जो है वो विकृत होता है। आप बोलेंगे फिर आपको कैसे सेवन करना चाहिए, तो ayurveda कहता है कि सबसे पहले कफवर्धक, फिर उसके बाद में पित्तवर्धक, अंत में अंत में वातवर्धक आहार का ग्रहण करना चाहिए। ये उसका आहार ग्रहण करने का, भोजन करने का नियम है। आप चाहे कोई भी मतलब पानी पिए, भोजन करे, कुछ भी खाए पिए, आपको इस प्रकार से आपको ग्रहण करना चाहिए। परंतु यदि आपने वातवर्धक पहले वात को चुना, फिर पित्त को चुना, फिर बाद में कफ को चुना, तो इससे क्या होता है कि आपका सबसे पहले जो है apan vayu विकृत होता है। ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह जिनका जो मतलब मल है, यदि खाना खाने के बाद में यदि आपका मतलब मल मल त्यागने की इच्छा हो रही है, या तो मल त्याग के लिए आप, आपको जाना पड़ रहा है, तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपका apan vayu विकृत होने लगा है। और आपको तभी भी यदि आपने उसकी चिकित्सा नहीं की तो वो फिर क्या करेगा, धीरे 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 वो संग्रहणी का रूप का मतलब रोग ले लेगा। तो उसके लिए आपको apan vayu का वहां पे चिकित्सा करा लेनी चाहिए। ठीक उसी तरह और क्या मतलब होता है कि जैसे मतलब मान लीजिए हम कोई मतलब द्वंद्व युद्ध कर रहे हैं, द्वंद्व युद्ध यानी कि जैसे फाइटिंग करते हैं, आज जो बड़ी कहाँ पे जाते हैं, जो बड़ी बनाने बड़े बनाने बॉक्सिंग बॉक्सिंग क्लब में जाते हैं बॉक्सर बनने के लिए, तो वहां पे फाइटिंग करते हैं। कोई मुक्का मारता है जबड़ों पे, कोई मुक्का मारता है चेहरे पे, गाल पे, कोई छाती पे, कोई पेट पे, ऐसा मतलब वो मारते हैं मुक्का। तो वो जब मतलब हमारे लिवर के स्थान पर, किडनी के स्थान पर, मतलब यकृत, मतलब दोनों हमारे स्तनों के नीचे कमर तक जो स्थान होता है, यदि वहां पे आपको कोई बार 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 मुक्का मारता है तो समझ लीजिए उससे भी आपका apan vayu विकृत होता है। तो जैसे देखेंगे जितने सारे जो बक्सर होते हैं, बक्सर या तो बड़ी जो मतलब बड़ी बिल्डर उनको कहा जाता है, मतलब किसी का काला पट्टा है, किसी का पीला पट्टा है, किसी का लाल पट्टा है, किसी का सफेद पट्टा है, वो पट्टा पट्टा रहता है। तो वो जो मतलब चाहे जो भी हो, कोई भी मतलब स्थिति हो, कोई भी उनका स्तर हो, तो उनका हर किसी का apan vayu विकृत होता ही होता है। आप उनको आपके आसपास कोई जान पहचान में है तो उनको देखिए apan vayu विकृत हुआ है कि नहीं। आप बोलेंगे कि हम हमको कैसे पता चलेगा, तो धीरज रखिए। apan vayu विकृत होता है तो उसका क्या लक्षण है, वो लक्षण भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि ये ये लक्षण है, आप इन लक्षणों से जान सकते हैं कि उनका apan vayu विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह यदि किसी को मतलब दस्त लग रहा है, शौच लग रहा है, परंतु कोई काम के वजह से या तो फिर आपने आसपास मतलब कोई टॉयलेट नहीं है, शौचालय नहीं है, या तो फिर कहीं बाहर हो जो कि आसपास मतलब ऐसे की सुविधा नहीं है, तो उसको जब हम रोकते हैं, एक बार रोक लिया चलो कोई बात नहीं, आपको apan vayu को मतलब पता चलेगा, क्योंकि वो भी साधु है ना, तो उसको पता चलेगा कि अच्छा चलो उसको कोई टॉयलेट नहीं मिला है तो कोई बात नहीं, क्योंकि वो हमारे हृदय को, मन की धड़कन को भी, दिल की धड़कन को भी वो भांपता है कभी कभी, तो चलो कोई बात नहीं, मैं वो अपने आप में थोड़ा रुक जाएगा, भले उसको प्रेशर होता है परंतु वो रुक जाता है। जैसे मतलब बरसात के मौसम में नदी में जहां जहां बांध बना हुआ है, बांध मतलब जो बोलते हैं ना, जैसे हमारे हीरा हीराकुद डैम है, मतलब जो डैम बोलते हैं, डैम जल का बांध, तो वहां पे नदी का बांध मतलब नदी में बहुत सारा पानी एकत्रित हो जाता है बरसात के मौसम में, ऋतु में। फिर भी वो जो द्वार होते हैं, जो गेट होते हैं, वो गेट को एकदम मतलब कस के वो रहते ही रहते हैं, जब तक ऊपर से वहां उनको आदेश नहीं मिल जाता कि गेट खोलो, इतना गेट खोलो, तब तक वो नहीं खोलेंगे। भले मतलब वहां आसपास मतलब वो पुल टूट जाए या तो जो भी कुछ हो जाए या तो गांव में बाढ़ आ जाए, लेकिन वो नहीं खोल नहीं मानेंगे, नहीं खोलेंगे। जब आदेश आ जाए तो वो खोल देंगे, भले वो बाढ़ आ जाए, कोई गांव बह जाए, वो कुछ भी हो जाए, वो खोल देंगे। ठीक उसी तरह ये apan vayu का वहां पे कार्य है। इसके लिए वो कभी कभी दिल की धड़कन को भी भांपता है कि इसको कोई जगह नहीं मिला, ऐसा वैसा वो मतलब समझ समझ लेता है। परंतु यदि बार बार यदि आपने मतलब अपने दस्त को रोकने का प्रयास किया, या तो फिर आपको मतलब पेशाब लग रहा है परंतु जा नहीं रहे। कोई कोई ऐसे मतलब देखे हैं कि कोई मोबाइल में गेम खेलते हैं, मतलब जो मैं बता रहा हूँ वो अपने अनुभव से बता रहा हूँ। कोई कोई रोगी हमारे पास आते हैं तो हम उसको पता है आपने आधार नहीं बेगों को धारण तो नहीं किया, बोलते कि हाँ मैं कभी कभी मतलब गेम गेम खेलता हूँ और मुझे पेशाब लगता है, परंतु गेम छोड़ के जाऊंगा तो फिर मेरा मतलब नुकसान हो जाएगा, इसके लिए मतलब मुझे फिर रिवर्स करना पड़ेगा, इसलिए मैं गेम को कंप्लीट करता हूँ, फिर बाद में मैं जाता हूँ मतलब लघु शंका के लिए। तो इससे क्या होता है कि आपको मतलब जो apan vayu है वो और विकृत हो जाता है ऐसे कारणों से। ठीक उसी तरह यदि आपको सुबह सुबह में यदि कोई आपको मार के जगा रहा है, जैसे मतलब आपको सुबह सुबह क्या करना चाहिए, मन आपका प्रसन्न होना चाहिए, आनंद में मतलब रहना चाहिए, आनंदमय मन होना चाहिए, प्रसन्न मतलब मन होना चाहिए। परंतु यदि आपको कोई मारते हुए जगा रहा है, या तो फिर आपको मतलब गाली देता हुआ जगा रहा है, या तो फिर आपको बोल रहे हैं एकदम मतलब आपका हाथ पकड़ करके एकदम मतलब आपको बिठा दे रहे, जगा जगा रहे, तो इससे भी आपका जो apan vayu है वो विकृत हो जाता है, आपको ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह जिसका मतलब कभी कभी किसी किसी को क्या होता है, ये जो मतलब जो पुरुष और स्त्री जो विवाहित होते हैं, जो मतलब उनका समागम करते समय उनका जिन जिन लोगों का शीघ्र पतन हो जाता है, परंतु उनको मतलब और थोड़ा मजा लेने के लिए, आनंद लेने के लिए जब वो स्खलन होने का समय आता है तो कुछ सम, कुछ समय के लिए रुक जाते हैं, तो फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, फिर रुक जाते हैं, फिर मतलब वो एक, एक से ऐसा करते करते आधा घंटा, चालीस मिनट, एक घंटे, एक घंटे तक उनका फोर प्ले को आगे ले जाते हैं। तो ऐसा करते करते भी उनका जो है वो apan vayu वहां पे विकृत होता है, हो जाता है। तो ऐसे भी, भी हमें क्या करना चाहिए, वहां पे हमें सावधान बरतना चाहिए, ऐसा कहा जाता है। यदि मतलब वहां पे सावधान यदि नहीं बरतेंगे तो फिर हमारा क्या होगा कि हमारे हमारे शरीर में apan vayu जो है वो विकृत हो जाएगा, ऐसा मतलब कहा गया है। और मतलब क्या क्या मतलब ऐसा कहा गया है, तो उसमें मैं कुछ आपको मतलब बता रहा हूँ, लक्षण बता रहा हूँ कि कैसे मतलब हम मतलब इसकी पहचान क्या है कि हमारा apan vayu विकृत हुआ है। तो सबसे पहले उसको देखेंगे, उसको नींद आना कम हो जाएगा, परंतु नींद आना तो किसका काम है, तर्पक का काम काम है, व्यान वायु का काम है, प्राण वायु का काम है। और नींद आना apan vayu का कैसे काम है, आपके मन में ये प्रश्न उठता होगा। तो apan vayu का काम ऐसा है क्योंकि apan vayu जब आ, मतलब समान नहीं होता है, मतलब विलोम या तो प्रतिलोम हो जाता है, तो वो ऊपर की ओर उड़ता है। जब वो ऊपर की ओर उड़ता है ना तो फिर आपके मतलब सीने में जलन, सर में जलन, आंखों में जलन, या तो फिर सीने में दर्द, ये सब मतलब होता है, और बार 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 नींद टूटती है। इसलिए जिनको नींद नहीं आती, यदि apan vayu विकृति के कारण नींद नहीं आती, उनको ऐसा करिए कि उनको विरेचन दे दीजिए। और विरेचन करने के लिए सबसे सरल उपाय है इच्छा भेदी रस।
जो हर कोई कंपनी बनाती है और आपके आसपास आराम से मिल जाएगी। मैं चिकित्सा तो बताऊंगा, मतलब पूरी औषधि भी बताऊंगा, चिकित्सा बताऊंगा, कैसे कैसे करना है, क्या करना है, परंतु अभी एक मतलब केवल एक सूत्र बता रहा हूँ कि इच्छा भेदी रस का तीन गोली या तो चार गोली एक साथ में दे दीजिए और नींबू के शरबत में मीठा करके मिश्री बना करके, मिश्री वाला शरबत बना करके उसको पिलाने के लिए दे दीजिए। तो इससे विरेचन हो जाएगा, दो तीन चार ऐसा विरेचन हो जाएगा ना, तो उसको फिर मतलब जो apan vayu ठीक हो जाएगा, तो उनको नींद अच्छे से आ जाएगी। मतलब नींद ना आना या तो बार बार नींद टूटना, ये apan vayu विकृत हुआ है, इसका पहला लक्षण है। दूसरा लक्षण क्या है कि आपको भूख नहीं लगेगा, और भूख लगेगा भी तो बहुत कम समय में भूख लगेगा और देर से भूख लगेगी, और भूख लगेगी परंतु थोड़ा सा खाने के बाद में पेट भर जाएगा। तो ऐसा मतलब लक्षण जब आपको देखने को मिले तो समझ जाना चाहिए कि आपका apan vayu विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह आपकी आंखों में थोड़ा मतलब ऐसा सूजन जैसा आपको दिखने लगेगा। जैसे आपने सुबह में उठा तो आपके आंखों के चारों ओर, आंखों के चारों ओर मतलब पुतलियों में, या तो फिर जो जहाँ पे बाल होते हैं वहां पर, या तो आंखों के नीचे, वो आपको मतलब देखेंगे कि आंखें आपका मतलब सूजन है, खुला हुआ मतलब आपको ऐसा देखने को लगेगा। तो समझ जाना चाहिए कि आपका apan vayu विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह कभी कभी क्या होता है, चेहरा पूरा सूजा हुआ आपको देखने को मिलता है, या तो थोड़ा सफेद सफेद रंग का, या तो थोड़ा हल्का सा पीला रंग का, जैसे किसी को पीलिया हो गया हो जैसा दिखता हो, ऐसा लक्षण आपको देखने को मिलेगा चेहरे पे। तो भी आपको समझ जाना चाहिए कि आपका apan vayu जो है वो विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह कभी कभी ऐसा होता है कि जब कोई हम ट्रेन से या तो बस से यात्रा करते हैं, या तो साइकिल से कोई थोड़ा दूर यात्रा करते हैं, जैसे चालीस तीस किलोमीटर चालीस किलोमीटर साइकिल से पैदल मतलब चले गए, साइकिल से मतलब रनिंग करके साइकिल चलाते हुए चले गए, या तो थोड़ा हमने पंद्रह किलोमीटर बीस किलोमीटर हमने पैदल चले गए, या तो छब्बीस घंटा या तो छत्तीस घंटा हम रेल की सफर कर दिए, बस की सफर कर दिए, तो देखेंगे किसी किसी को मतलब वो खाना नहीं खाएंगे, बहुत कम खाएंगे, क्योंकि अरे यहाँ पे फिर मतलब आ, मतलब टॉयलेट जाना अच्छा नहीं लगता है, यहाँ पे गंदगी होती है, क्या करेंगे, तो नहीं खाएंगे अच्छा है। तो नहीं खाते हैं ना तो भी उनका apan vayu विकृत होता है, उनको समझना चाहिए, क्योंकि जब भूख लगता है तो आपका शरीर बोलता है कि मुझे खाना दो, मुझे भोजन दो, तो आपको भोजन मतलब मांग रहा है शरीर, तो आपको भोजन देना ही चाहिए। लेकिन कुछ कुछ लोग भोजन कर मतलब नहीं करते, मतलब रोक देते हैं अपने मतलब भूख को रोक देते हैं, प्यास को भी रोक देते हैं, तो ऐसा करने से भी apan vayu जो है ऊपरी विकृत हो जाती है। ठीक उसी तरह मतलब ये लक्षण है, मतलब ये विकृत होने का कारण है। और जब मतलब आपको पैरों में भी मतलब सूजन थोड़ा देखने को मिले तो वो भी समझ जाना चाहिए कि थोड़ा आपका apan vayu विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह कभी कभी किसी का नाड़ी जब हम देखते हैं, चाहे पुरुषों का दाहिना हाथ में, स्त्रियों का बाएं हाथ में देखते हैं, तो देखते ही उनका मतलब नाड़ी आ जाना चाहिए, क्योंकि नाड़ी तो चलता ही रहता है। जैसे हम मतलब किसी के हृदय में कान को लगाएंगे, छाती में, तो हमें तो वहां पे स्पंदन तो सुना ही देगी ना, या तो हाथ रखेंगे तो सुनाई देगी धड़कन, धक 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 धक, ये तो आवाज आने ही लगेगी। ठीक उसी तरह हमारे हाथों की जो अंगुष्ठ मूल में जो नाड़ी तंत्र है, नाड़ी है, वो भी हमारे हाथ में स्पर्श होते ही मालूम होना चाहिए, अनुभव में आना चाहिए। यदि वहां पे अनुभव में स्पर्श में न आए तो समझ जाना चाहिए कि आपका apan vayu विकृत हुआ है। यदि कुछ समय के बाद में या तो थोड़े समय के बाद में, जैसे तीस सेकंड के बाद में या पंद्रह सेकंड के बाद में, एक मिनट के बाद में यदि नाड़ी आए तो तुरंत समझ जाना चाहिए कि पहले सबसे पहले उसको इच्छा भी रस करके विरेचन कराओ, जुलाब लाओ। उसके बाद में कम से कम तीन चार या तो आठ दस जुलाब लेके आओ। यदि मतलब दस से कम मतलब जुलाब हो रहा है तो या उसको फिर मतलब शाम को दो या तो दूसरे दिन दीजिए। और उनको भरपेट मात्रा में, अधिक मात्रा में उनको दूध घी ऐसा पीने के लिए, सेवन करने के लिए उनको देना है। तो उससे क्या होगा कि उनका शरीर स्नेहन भी हो जाएगा, जिससे कि apan vayu को ठीक होने में मतलब सपोर्ट मिलेगा, सहायक मिलेगा, और उसके बाद में apan vayu धीरे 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 समान हो जाएगा। ठीक उसी तरह रक्त की कमी आएगी, मतलब धीरे धीरे मतलब हेमोग्लोबिन की मात्रा कम होगी, उनके मतलब चेहरे में देखेंगे तो थोड़ा पीला पीलापन मतलब देखने को मिलेगा। और आप परिश्रम करेंगे, दौड़ रहे हैं तो पसीना जितना निकलना चाहिए उतना पसीना नहीं निकलेगा। ठीक उसी तरह आपको ये मतलब यदि मतलब चमड़े पर, त्वचा पर देखेंगे तो थोड़ा रूखापन आपको मतलब नजर आएगा। मतलब पूरी तरह से हमारा चमड़ा क्या, त्वचा क्या है, एकदम मतलब स्निग्धता रहना चाहिए, मतलब अ, मतलब ऑयली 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 जैसा लेना चाहिए। परंतु हमको ये सब जो फेयर एंड लवली या तो अन्य अन्य जो बोरो प्लस, अन्य अन्य जो क्रीम कंपनी वालों ने ये टीवी पर विज्ञापन दे दिया, आपका चेहरा ऑयली है क्या, ये तो गलत बात है, आपको ये ट्राई करना चाहिए, आपको ये लगाना चाहिए, आपका चेहरा तो एकदम मतलब स्पष्ट होना चाहिए, साफ दिखना चाहिए। अरे भैया मतलब स्निग्ध होगा, मतलब आपके जो रोम छिद्र है हमारे, तो सात चर्म होते हैं हमारे, सात त्वचा होते हैं। ये जो हमारा ऊपर का जो त्वचा है उसको अवभाषिनी त्वचा कहते हैं, ऐसा सुश्रुत जी बताते हैं। तो अवभाषिनी त्वचा में मतलब ऑयली आ रहा है तो इसका अर्थ है कि आपका जो रोम छिद्र है सारे के सारे आपके खुले हुए हैं, आपको मतलब जो जितने सारे आपके जो शरीर के मल निकलने के रास्ते हैं वो सारे खुले हुए हैं, आपको चिंता करने की कोई बात नहीं, आपको रोग कम नहीं होगा। यदि आपके मतलब शरीर में से यदि मतलब निकल रहा है तो चेहरा यदि मतलब थोड़ा ऑयली ऑयली रहता है तो उसमें चिंता का कोई विषय नहीं है। यदि आपने यदि फेयर एंड लवली ये वगैरह वगैरह क्रीम लगा करके आपने ऑयल मतलब अच्छा देखने के लिए, सुंदर देखने के लिए ये सब मतलब कार्य क्रिया, तो उससे क्या होगा, जो रोम छिद्र है वो बंद हो जाएंगे। फिर जो बंद हो जाएंगे तो अंदर का जो मेल जो निकल रहा था वो नहीं निकलेगा, फिर आपके शरीर के चेहरे के अंदर ही रहेगा, आपके शरीर के अंदर ही रहेगा, तो फिर अन्य अन्य रोग आपके भयंकर से भयंकर रोग आपके शरीर में मतलब होंगे, होने का संभावना है। जैसे स्त्रियों का आजकल जितने सारे मानसिक जो मासिक धर्म से गड़बड़ी आ रही है, या तो पेट में दर्द हो रहा है, गर्भाशय में ट्यूमर बन रहा है, सिस्ट बन रहा है, ओवेरियन मतलब डिंबाशय में सिस्ट बन रहा है, या तो जो पीसीओडी, पीसीओएस, ये सब मतलब क्यों हो रहा है, इसीलिए हो रहा है क्योंकि ज्यादा से ज्यादा वो सुंदर देखने के लिए फेयर एंड लवली अन्य अन्य मतलब सब ये मतलब प्रयोग में लाते हैं, उपयोग में लाते हैं, इसीलिए इसी कारण मतलब ये सारे के सारे रोगों से ग्रसित होते हैं। कोई कोई मतलब क्या क्या करते हैं कि जो आ, उसका क्या नाम है जो रोम को रोम को निकालने का आ, मतलब मैं क्या नाम है उसका मैं भूल गया। आ, उसमें कुछ दिन तक उसने किसी हीरोइन ने मतलब उसमें विज्ञापन दिया था कैटरीना कैफ करके कि ऐसा लगाओ और ऐसा खींच लो तो सारे जो रोए हैं आपके मतलब खींच जाए, मतलब निकल जाएंगे। और कोई जो बगल का जो बाल है वो नहीं निकालना चाहिए। बगल का बाल यदि निकाल देंगे तो आपका apan vayu विकृत होगा, ये ध्यान में रखना चाहिए। तो बगल का बाल कभी भी नहीं निकालना चाहिए, चाहे पुरुष हो या स्त्री हो। यदि आपको मतलब निकालना ही चाहिए, यदि आपके मतलब वहां से बदबू आ रही है या तो कोई गड़बड़ गड़बड़ आ रही है, तो प्राकृतिक उपाय से निकालो ना भैया। प्राकृतिक उपाय से भरा पड़ा है, भैषज रत्नावली ले लो, बृहद गद गद बृहद निघंट रत्नाकर देख लीजिए, या तो सुश्रुत संहिता देख लीजिए, अष्टांग हृदय देख लीजिए, अष्टांग संग्रह देख लीजिए, गद निग्रह देखिए, या तो फिर अन्य अन्य जितने भी मतलब बंगसेन संहिता भी है उसमें भी मतलब रोए निकालने के प्राकृतिक तरीके बहुत सारे बताए गए हैं। तो वहां पे प्राकृतिक उपाय से न करा करके ये जो केमिकल वाले जो आप मतलब उपाय करा रहे हैं, या तो रेजर से मतलब ये ब्यूटी पार्लर में जाके करा रहे, वो बहुत गलत बात है। उससे क्या होगा कि आपका apan vayu और जोर से मतलब बिगड़ जाएगा, विकृत हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है। ठीक उसी तरह जिनको पेट में दर्द हो रहा है परंतु उसका कारण को नष्ट नहीं करते और थोड़ा मतलब पेट दर्द को कम करने के लिए औषधि देते हैं, तो उससे भी क्या होता है, apan vayu विकृत हो जाता है। ठीक उसी तरह जिनका पेशाब में जलन हुआ थोड़ी मात्रा में, तो थोड़ा मतलब ऐसा जलन को कम करने के लिए उन्होंने औषधि सेवन किया, या तो ठंडा पानी पिया, धनिया का सेवन किया, परंतु उसका कारण को नष्ट नहीं किया, तो उससे भी फिर आगे चल करके apan vayu विकृत होता है। मतलब ये सारे के सारे लक्षण मैं बता रहा हूँ कि ये ये लक्षण है, आपको पहचानने हैं कि ये ये जब लक्षण देखने को मिले तो समझ जाना चाहिए कि आपका apan vayu विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह कभी कभी नाभि में बहुत जोर से दर्द होता है, या तो नाभि के चार अंगुल ऊपर, या तो चार अंगुल नीचे, या तो नाभि के आसपास ऊपर नीचे दाएं बाएं वो दर्द होता है, तो समझ जाना चाहिए कि आपका मतलब apan vayu विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह कभी कभी किसी का क्या होता है कि पैरों में ठंडापन होता है, एकदम मतलब शीतलता लगता है, और जो मस्तिष्क होता है वहां पे गर्मी आपको पाई जाती है, या तो गले में छाती के पास में भी गर्मी देखने को मिलता है, परंतु पैरों में ठंडापन रहता है, तो इससे भी समझ जाना चाहिए कि उनका apan vayu विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह कभी कभी जब हम जाते हैं और मतलब रोगियों में ऐसा भी देखने को मिल जाता है कि कानों के पास में ऐसा साए साए घाए घाए घी घी ऐसे कुछ कुछ मतलब आवाज भी मतलब उनको सुनाई देने मिल, लगता है, तो भी समझ जाना चाहिए कि apan vayu का विकृत हुआ ये लक्षण है। ठीक उसी तरह जिनको बार बार मतलब क्या होता है कि वो थोड़ा धूप में चलते हैं तो उनको चक्कर आने लगता है, चक्कर आने लगता है, या तो सर में दर्द होने लगता है, सर में खुजला मतलब होती है, तो ये सब जो मतलब लक्षण देखने को मिले तो समझ जाना चाहिए कि apan vayu विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह कभी कभी क्या होता है कि मतलब रात को सोते हैं रोगी रात को मतलब लोग सोते हैं और सुबह उठ के बोलते हैं अरे मतलब मेरे सर में दर्द हो रहा है, या तो मेरे मतलब जो गला है वहां पे पता नहीं रात को तो सोया था तो अच्छा था, अभी सुबह में गले में दर्द हो रहा है, मतलब मेरे कंधे में दर्द हो रहा है, या तो मेरा जो कंधे का जो आ, मतलब जो कंधे का और जो गले का जो जॉइंट है, जो, मतलब जो संधि है वहां पे दर्द हो रहा है, तो समझ जाना चाहिए कि आपका apan vayu विकृत हो चुका है, आपको वहां पे चिकित्सा की आवश्यकता है। ठीक उसी तरह कभी कभी ऐसा होगा कि आप कहीं पे मतलब किसी से बात कर रहे हैं और आप मतलब उसको देखते देखते आपका जो आंखें है उसका चेहरा धुंधलापन दिखाई देने लगेगा, या तो दो दो चित्र, दो दो चेहरे, दो दो आंख, दो दो नाक आपको दिखाई देने लगेंगे, तो समझ जाना चाहिए कि ये apan vayu का विकृत होने का लक्षण है। ठीक उसी तरह कभी कभी हम सुनते सुनते फिर हमारा मन जो है अन्य मनस्क हो जाता है, मतलब हमारा मन दूसरी ओर मतलब भटक जाता है, फिर उसको बोलते हैं अरे मैंने ध्यान दिया नहीं, आप क्या आप क्या बोल रहे थे, फिर से बोलो ना, फिर से बोलिए। तो वो ऐसा जब मतलब होता है ऐसा घटना, तो समझ जाना ही चाहिए कि आपका जो apan vayu है वो विकृत हो चुका है। तो ऐसा हाँ, और एक मतलब मैं कुछ बता रहा हूँ, जिनको मतलब भूख लगता है परंतु थोड़ा सा खाने के बाद में पेट भर जाता है और वो खाना फिर वो खाते नहीं है, परंतु वो जो थोड़ा भी खाया हुआ ना तो मतलब हजम नहीं होता है, तो समझ जाना समझ जाना चाहिए कि apan vayu का ये विकृत है। ठीक उसी तरह जिनका वजन धीरे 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 कम हो रहा है, तो भी इससे मतलब समझ जाना चाहिए कि उनका apan vayu विकृत हुआ है। जो हेमंत ऋतु में नया गेहूं का मतलब सेवन करना चाहते हैं, या तो मतलब एक साल पुराना गेहूं अन्य मतलब हेमंत ऋतु को छोड़ करके अन्य ऋतुओं में जो सेवन करते हैं उनका भी apan vayu जो है विकृत हो जाता है। हेमंत ऋतु को छोड़ करके जो अन्य ऋतुओं में जो नया चावल का भोजन करते हैं, सेवन करते हैं, उनका भी apan vayu जो है वो विकृत हो जाता है। जो गर्भवती स्त्री है, यदि वो अधिक मात्रा में तीखा, खट्टा और नमक, तीखा, कसेला और नमक ये ज्यादा मात्रा में खाए, तीखा मतलब जैसे लाल मिर्च है वो तीखा है, कसेला जैसे आंवला वो कसेला है, मतलब जामुन जैसे कसेला है, मतलब ऐसा कसेला। ठीक उसी तरह नमक, नमक यानी कि कोई भी नमकीन चीजें, तली हुई चीजें वो यदि खाती है या तो अधिक मात्रा में खाती है, तो उससे मतलब क्या होता है कि apan vayu उनका विकृत हो जाता है, ये स्त्रियों के लिए। ठीक उसी तरह कभी कभी आपके पेशाब में सफेद सफेद आपको मतलब धात गिरना या तो सफेद सफेद कुछ जाना यदि आपको दिख रहा है, यदि फिर भी आपने उसको ध्यान नहीं दिया तो ये समझ जाना चाहिए ये apan vayu को विकृत होने का ये लक्षण है। ठीक उसी तरह आपको ये मतलब थोड़ा सा चलते हैं या तो कुछ काम करते हैं या तो कुछ थोड़ा सा मतलब बोझ उठाते हैं तो आप थक जाते हैं जल्दी, तो ये समझ जाना चाहिए कि apan vayu का विकृत होने का लक्षण है, जिसके लिए आप थोड़ा सा काम करने पर थक जाते हैं, या तो थोड़ा दस कदम चलते हैं तो थक जाते हैं, कोई बोझ उठाते हैं पांच किलो का दस किलो का तो थक जाते हैं, थोड़ा कुछ समय बात करते हैं आधा घंटा दस पंद्रह मिनट बात करते हैं तो थक जाते हैं, तो समझ जाना चाहिए कि आपका apan vayu जो है वो विकृत हुआ है। ठीक उसी तरह जो अत्यधिक मात्रा में मतलब किसी को दुखी हो करके देख देख करके जो खुश होते हैं, तो ऐसे भी समझ जाना चाहिए कि उनका apan vayu विकृत हो चुका है, इसीलिए दूसरों को दुखी देख करके वो खुशी होते हैं। और कोई किसी मतलब किसी को खुशी देख ले रहे, मतलब किसी को खुशी होता खुश होता हुआ देख ले तो दुखी होते हैं, और किसी को रोता हुआ देखते हैं ना तो भी वो खुशी होते हैं। तो ये जो लक्षण है, मतलब ये जो विपरीत लक्षण आपको देखने को मिलता है, ये मनुष्य का नहीं है। यदि ये लक्षण यदि मनुष्य में देखने का लगे मिले तो आपको समझ जाना चाहिए उसका apan vayu विकृत हो चुका है। ठीक उसी तरह जो अधिक मात्रा में मतलब शीतल जल में स्नान करना है, मतलब शीतल जल यानी कि बर्फ जैसा जल, शीतल जल यानी कि जल का तो शीतल गुण है वो सामान्य है। जैसे हमने कुएं में स्नान किया, नदी में स्नान किया, झरना में स्नान किया, वो तो शीतल रहेगा, परंतु अत्यधिक शीतल, कोई कोई लोग क्या करते हैं, शीतल जल में स्नान करना है धूप के समय, गर्मी के मौसम में, तो उसमें बर्फ डालेंगे, एकदम ठंडा करेंगे तो उसमें नहाएंगे। और कोई कोई क्या करते हैं अभी हेमंत ऋतु में कि गरम गरम पानी बनाएंगे एकदम चूल्हा जला करके और उससे नहाएंगे, तो उससे मतलब क्या होता है। और किसी को बिना कारण के जो केवल कटी स्नान करते रहते हैं, मतलब उष्ण पद स्नान लेते रहते हैं, मतलब हर मतलब प्रतिदिन, मतलब को-, कोई बोलते हैं कि नहीं मुझे बीआरसी डॉक्टर ने कहा है कि तुम्हें मतलब ये कटी स्नान लेने रहता है, मतलब लेते रहना चाहिए, गर्म पानी में बैठते रहना चाहिए, गर्म पानी में आपको पैरों को डुबाना चाहिए, मुझे ऐसा नेचुरोपैथी डॉक्टर ने मुझे कहा है। तो ध्यान रखिए, यदि आपको कोई काम मतलब कुछ कष्ट हुआ है, कोई तकलीफ है, तो ऐसा करिए, क्योंकि ये सब करने के लिए चरक जी ने भी मतलब कहा है, उष्ण पद स्नानम, कटि स्नानम, हस्त स्नान, उष्ण कटि, उष्ण हस्त स्नानम स्नान, ऐसा मतलब कहा है, उनमें कोई मतलब बुराई नहीं है, परंतु आपको कोई तकलीफ नहीं है, कोई कष्ट नहीं है, यदि फिर भी कर रहे हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि उसका apan vayu विकृत हुआ है। और आप देखेंगे तो उसका apan vayu आपको सही में विकृत मतलब मतलब मिलेगा ही मिलेगा। ठीक उसी तरह जो अधिक मात्रा में मल जो मूर्ख लोगों से बातें करते हैं, ये बात बताऊंगा तो आपको शायद मतलब गलत लगेगा, परंतु ये भी सही है। जो मूर्ख लोगों से और जो मतलब जो शराब पीते हैं उनसे जो बातें करते हैं, या तो जो मतलब जो लड़कियों का जो धंधा करते हैं, मतलब जो दलाली करते हैं, उनसे वार्तालाप करने से, कोई चोर है, कोई डक-, डकैती है, उनसे बात, बातें करने से, जो दूसरों की निंदा करता है उनसे बातें करने से, जो केवल मतलब चौबीस हो रहा है से चौबीस हो रहा है, चौबीस हो रहा है यानी कि एक दिन में चौबीस हो रहा होता है, जिसको हम घंटे के नाम से जानते हैं, चौबीस घंटा, तो चौबीस हो रहा है कि चौबीस हो रहा है, जो केवल दूसरों की निंदा करना, दूसरों के मतलब उपेक्षा करना, दूसरों का हिंसा करना, ईर्ष्या करना, या तो फिर मतलब दूसरों के ऊपर क्रोध मतलब भाव से रहना, ये जो जिनका लक्षण है, तो ऐसे जो मतलब जिनका स्वभाव है, यदि उनसे यदि आप बात करेंगे तो आपका apan vayu विकृत हो जाएगा, ये उसका मतलब, मतलब कारण है। ठीक उसी तरह और क्या है, जो हमेशा दुखी रहते हैं और ऐसे लोगों से जब आप मतलब बातें करते हैं तो भी आपका apan vayu मतलब विकृत होना मतलब होगा। ठीक उसी तरह जब आपका मतलब अग्नि मंद हो गया, अग्नि मंद हुआ फिर भी आपने उसका मतलब चिकित्सा नहीं की, आपका दर्शन शक्ति का मतलब थोड़ा कमी हो गई, क्षीणता आ गई, फिर भी आपने मतलब नहीं देखी, फिर आपके आंखों के नीचे नीलिमा आ जाती है, नाली मतलब जो नीलापन जैसा दिखने लगता है, फिर भी आपने उसका चिकित्सा नहीं किया, फिर भी फिर आपको अजीर्ण हुआ मतलब हजम नहीं हुआ, फिर भी आपने चिकित्सा नहीं किया, फिर आपका चक्कर आने लगा, फिर भी चिकित्सा नहीं की, तो आगे और क्या, जब मतलब पूरी तरह से जब धराशायी हो जाओगे तब चिकित्सा कराएंगे। तो ये कुछ था जो apan vayu विकृत होने का कारण और मैंने लक्षण जो पुरुष और स्त्री दोनों के विषय में मतलब बात की है। अभी बाकी है केवल स्त्रियों के विषय में, क्योंकि स्त्रियों में गर्भ धारण करना, गर्भ का मतलब प्रसव कराना मतलब संतान को जन्म करना, और जो अट्ठाईसवें दिन में मासिक को धर्म आना मतलब साल में तेरह बार, तो वो वो भी मतलब उनका भी मतलब गर्भाशय डिम्बाशय अन्य अन्य भी कारण रहते हैं, तो उनका apan vayu कैसे मतलब विकृत होता है, क्यों विकृत होता है और उसका क्या क्या लक्षण है, उसके विषय में हम इसका अगला भाग जो है कल चर्चा करेंगे। आज ये तो काफी मतलब ज्यादा समय हो गया है, तो अभी मतलब नौ पांच हो गए हैं, तो ठीक है, फिर भी मतलब एक दो व्यक्ति का प्रश्न ले लेते हैं, उसके बाद में शांति पाठ करके मतलब सत्र को विराम देंगे। वंदे मातरम। आप में से किसी एक दो का कोई प्रश्न है तो ले लेते हैं, परंतु शॉर्टकट में प्रश्न रखिएगा। वंदे मातरम।
कल हमने प्रश्न पूछा था उसका जवाब दे दीजिए अगर संभव हो।
हाँ जी,
कल हमने दो क्वेश्चन किए थे,
हाँ जी,
तो आप बोले थे आज बताएंगे।
हाँ आपका प्रश्न पूछिए। हाँ आपका प्रश्न पूछिए ना।
जो पहला प्रश्न था, ठंडा व गर्म खाने में बॉडी के अंदर क्या दिक्कत होती है, ये क्वेश्चन था।
जी
दूसरा क्वेश्चन था, ए, एनीमा कैसे नुकसान करता है, अंदर क्या मैकेनिज्म होता है कि नुकसान करता है। जी
जी, आपके दोनों के प्रश्नों के उत्तर मैंने आराम से ही दे दिए थे, लगता है आपने थोड़े विलंब से मतलब जुड़े हैं, तो आप एक काम करिए, इसको दोबारा बताऊंगा तो सबको परेशानी होगी, आप इसका रिकॉर्ड सुन लीजिए, यदि आपको समझ में न आए, मतलब लगभग पाँच से दस मिनट के भीतर ही हमने ये मतलब बता दिए हैं, तो आप ये सुन लीजिए, यदि आपको इसका उत्तर ना मिले फिर हमें बताइए, मैं बता दूंगा आपको। ठीक है
ठीक।
जी। और किसी का भाई बंधुओं का बहनों का कोई प्रश्न है तो कृपया रखें। किसी का भी नहीं है?
वैद्य जी।
वंदे मातरम भैया।
वंदे मातरम, वंदे मातरम जी बोलिए।
जी वैद्य जी, एक प्रश्न था। अभी अ, सर्दी के दिनों में अ, जो पानी पीते हैं रात में, तो
हाँ जी।
<laughs> कैसे है?
मैं क्या करती हूँ?
क्या जी, सर्दी के दिनों में?
हाँ जी, पानी जो पीते हैं रात में, तो मैं एक जग में पानी भर कर लेकर जाती हूँ अपने रूम में, उबला हुआ, लेकिन जग में रख के ले जाती हूँ तो वो ठंडा हो जाता है।
हाँ।
और दूसरे एक थर्मस में भरकर ले जाती हूँ, तो रात को जब पीना होता है तो दोनों को मिक्स करके वो नॉर्मल टेम्परेचर गुनगुना करके पी लेते हैं जिसको भी पीना होता है।
हाँ। जी।
तो क्या ये तरीका ठीक है पानी पीने का?
रात को पानी पीने का मतलब कितने बजे, कितने समय, कौन से समय में आप पानी पीते हैं रात को?
जैसे नींद जब भी रात में खुलती है, किसी को भी पानी पीना है, तो मैं फिर वो ठंडा जो जग में है लेकिन उबला हुआ होता है वो पानी भी, वो और थर्मस का बिल्कुल बॉइल्ड पानी, वो उसमें उबला हुआ ही पानी रहता है गरम, दोनों को मिक्स करके नॉर्मल टेम्परेचर करके, जैसे बच्चों को पीना होता है या हस्बैंड को पीना होता है तो उनको दे देती हूँ। तो क्या ये तरीका ठीक है पानी पीने का रात में सर्दी में?
सबसे पहली बात है, रात को पानी पीने के लिए ayurveda में कहीं भी स्वीकृति नहीं दिया है, अनुमति नहीं है। इसीलिए नहीं है क्योंकि रात में चंद्र का स्वर चलना चाहिए, या तो चंद्रमा का प्रभाव रहता है हमारे शरीर में, इसलिए रात को पानी पीना नहीं चाहिए। यदि आप में आपको रात में प्यास लगती है तो इसका सीधा सा अर्थ है कि आपने दिन में जितना मात्रा में पानी पीना चाहिए उसके जो मतलब जो टारगेट होती है, जो लिमिट होती है ना, हर किसी के टारगेट होती है। आजकल जैसे कंपनियों में टारगेट दिया जाता है फुलफिल करने के लिए, तो जितना पानी पीने का टारगेट है वो आपने फुलफिल नहीं किया तो इसमें आपका गलती है। तो यदि आपको रात में यदि प्यास लगता है तो आपको गर्म पानी पीने की कोई आवश्यकता नहीं है, उस समय आपको ठंडा पानी ही पीना चाहिए, ये सबसे पहली बात है। और जो जो भी मतलब लोग आपके बहाने आपके माध्यम से बताना चाहूंगा, जो लोग भी मतलब थर्मस का मतलब लेते उपकरण का प्रयोग करते हैं उनको तुरंत बंद कर दीजिए, क्योंकि पानी वही पीना चाहिए जो आपका मतलब वायु का आवागमन हो, जो खुले में रहता हो। इसीलिए आपका मिट्टी का बर्तन का प्रयोग करिए। यदि ये मतलब सर्दी का मौसम में नहीं प्रयोग कर सकते तो उसको ऐसा ऐसा करिए, कांच के बर्तन में रखिए, कोई भी कांच के गिलास में, कांच में ऐसा रखिए, या तो आपका जो होता है ना मतलब ये स्टील का जो गिलास है आप उसका उपयोग कर सकते हैं, मतलब ऐसा आपातकालीन के लिए उपयोग कर सकते हैं, तो वो प्रयोग करिए। परंतु ये जो थर्मस का प्रयोग कर रहे हैं उसको मत करिए, उसको बंद कर दीजिए, ठीक है। और पानी पीते हैं रात को तो थोड़ी मात्रा में पीना चाहिए, और चेष्टा करिए कि आपको जितना पानी पीने की आवश्यकता है वो दिन में ही सूर्यास्त से पहले ही उसका मतलब मतलब हो जाना चाहिए उसका फुलफिल, तो आपको रात को नींद नहीं टूटेगी। और यदि रात को नींद टूटा है तो किस कारणवश टूट रहा है, आपका कौन सा वायु, कौन सा पित्त, कौन सा कफ बिगड़ा हुआ है, कृपया एक बार उसका चर्चा करके उसका चिकित्सा लीजिए, तो आपको रात को नींद नहीं टूटेगी। क्योंकि ayurveda कहता है कि एक बार आपने भोजन करने के आधे घंटे एक घंटे बाद में सोए तो सीधा छह या छह से आठ घंटे के बीच में आपको नींद नहीं टूटनी चाहिए, आंखें नहीं खुलनी चाहिए। यदि खुल रही है, नींद टूट रही है, तो आपका शरीर में गड़बड़ है, ठीक है जी।
जी भैया जी, अ, मतलब रात को जब अगर जब भी नींद टूटती है और प्यास लगती है तो वो पानी तो बहुत बर्फ जैसा हो जाता है इस मौसम में, तो उसी को पी
हेलो।
हाँ, आप आप कहाँ से है?
ले तो ठीक।
आप कहाँ से है?
जयपुर से, जयपुर राजस्थान से।
जय। अच्छा, राजस्थान में तो पता नहीं अभी गर्मी है कि ठंडी है, तो वो तो मुझे नहीं पता है।
जी फाइव डिग्री टेम्परेचर चल रहा है। रात में तो नहीं नहीं पाँच रहता है दिन में, रात में दो तीन हो जाता है।
माइनस डिग्री।
अभी इस वक्त तो ये है।
अच्छा, आपके वहाँ जो घर में खाना बनता है, चूल्हे में बनता है या तो गैस में या तो हीटर में बनता है?
जी गैस, गैस में गैस।
गैस में, हाँ यही दिक्कत है, क्योंकि पहले जो चूल्हे से खाना बनता था ना, वो हमारे कितने वैज्ञानिक था थी। तो पहले क्या करते थे, चूल्हे में खाना बनाते थे और जो पानी होता था तो चूल्हे के ऊपर ही बिठा करके वो सो जाते थे। तो रात भर वो जो पानी है ना, कम से कम तीन चार बजे तक वो पानी गर्म ही रहता था। तो रात को यदि किसी को अचानक भूख लगे या तो प्यास लगी या तो कुछ होता है अचानक, तो चूल्हे के ऊपर से वो पानी ला करके वो प्रयोग में लाते थे, तो उससे कोई दिक्कत नहीं होता था। अभी देखिए ये गैस वाला फटाफट, मतलब बिना कोई परिश्रम के, मतलब हम जितने आलसी होते जा रहे हैं, जितने हम साधनों के पीछे पड़े हैं, उतना ही हमें मतलब नुकसान मतलब हो रहा है, हम उतना ही असुविधा का सामना करना पड़ रहा है, हमें उतना ही संकट का सामना करना पड़ रहा है। तो अ, ऐसा मत करिए, छोटा सा चूल्हा भी मतलब खरीद लीजिए अंगार का, तो वो कर सकते हैं, या तो फिर नहीं है तो फिर गैस का फिर उपयोग करिए।
जी भैया धन्यवाद।
जी, वंदे मातरम। तो अभी तो नौ दस के ऊपर हो गया। मैं अ,
हेलो भैया, वंदे मातरम।
हाँ जी, वंदे मातरम जी, वंदे मातरम।
हाँ भैया वंदे मातरम। बोल रहे थे ना, एक दिन सत्र रखिए, किस ऋतु में क्या खाना चाहिए लोगों को।
हाँ जी, बोलिए ना।
बोल रहे थे किस ऋतु में क्या खाना चाहिए, एक दिन को सत्र रखिए, सब लोग जान जाए।
हाँ, वो तो हमारा सत्र पूरा हो चुका है, किस ऋतु में, किस पक्ष में, कौन से बार में, कौन से महीने में, अ, तो ये खाना चाहिए नहीं खाना चाहिए, वो तो सत्र हो चुका है।
हेलो। वो तो है, वो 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 तो हो रहा है, कोई फिर कई लोग पूछ रहे हैं ना। <laughs> एक बार वैद्य जी से बोले, एक बार और दोहरा दे उसको।
<laughs> पूरा घंटे, एक घंटे का सत्र है भैया। अब मैं मैं दीपक भाई से या तो हरजिंदर भाई से निवेदन करता हूँ, वो ये सत्र को मतलब थोड़ा ग्रुप में भेज दीजिए, मतलब अ, कौन सा ऋतु में, क्योंकि हरजिंदर भाई को या तो दीपक भाई को स्मरण होगा, तो सबको उससे पूरी जानकारी मिल जाएगी।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
जी जी।
इसलिए सबको मालूम नहीं है ना, इसलिए आपके पास फोन किए। और सब ठीक है ना?
अच्छा। हाँ जी, हाँ जी, ईश्वर की कृपा है।
ठीक है, वंदे मातरम।
जी, वंदे मातरम।
रोगानुसार कह रहे हैं ना, रोगानुसार।
चलिए ठीक है।
जी नहीं, जी नहीं, मतलब अ, उसमें तीस या तीस या तीस या चालीस के अंदर मतलब होगा।
रोगानुसार नहीं, किस मौसम में क्या खाना चाहिए, किस ऋतु में?
अ, मुझे कौन से ऋतु में कब कब क्या खाना चाहिए।
जी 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 दूंगा मैं ऋतुचर्या को मैं जो है ना आज भेज दूंगा, जितनी ऋतुचर्या का वीडियो हुई है लिंक मैं ग्रुप व्हाट्स यूट्यूब का भेज दूंगा ग्रुप में, आप सभी देख लीजिएगा।
हम्म।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, धन्यवाद।
हाँ, तो समय हो चुका है वैद्य जी का, तो आ, हम सभी को विराम देना चाहिए क्योंकि कई और भी वैद्य निर्माण क्रांति की श्रृंखला में बहुत सारे भाई बहनें प्रतीक्षा कर रहे हैं। तो हम सभी शांति पाठ करके सत्र का समापन करेंगे। तो निवेदन है कि अगला सत्र भी तुरंत शीघ्र ही होने वाला है, जो कि एक हमारे और भी एक वैद्य जी हैं, वो आज दंत चिकित्सा के बारे में हम सभी को उपदेश करेंगे। तो कृपया आप सभी जुड़े रहिएगा और उसका भी लाभ उठाइएगा। तो आज के सत्र के लिए वैद्य जी का बहुत बहुत हृदय से आभार, धन्यवाद। और आप सभी श्रोतागण का, सभी पवित्र आत्माओं का, इस क्रांति में अपनी अपनी समय की आहुति देने वाले, अपना योगदान देने वाले सभी पवित्र आत्माओं का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ सब परिवार की ओर से। तो आप सभी इसी तरह से जुड़ते रहिए, समझते रहिए और जान करके मानवता के निस्वार्थ से और इस ज्ञान को तो हम सभी शांति पाठ करके समापन करते हैं। ॐ द्यो शान्तिरन्तरिक्षं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सामा शान्तिरेधि। ओम शांति शांति शांति। आप सभी को नमस्ते, वंदे मातरम। वैद्य जी का बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद हृदय से। भगवान धन्वंतरी आप सबको सुख रखे, समृद्धि दे, सद्भावना दे और आरोग्य की प्राप्ति कराए, कामना है। इसी, इसी कामना के साथ में आज का सत्र से मैं विदा लेता हूँ।